आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोट करें प्रश्में बोला गया है कि दो समान परवले P1 तथा P2 मतलब दोनों परवले समान है इसका मतलब दोनों परवले के लिए एक कमान बड़ाबर होगा अब अगर दोनों परवले के लिए एक ही असपरश रिखा है तब बिंदू V1 और बिंदू V2 को समीकरण Y बराबर MX घटा AM कवर्ग को सा्डिस्फाइ करना होगा तो सबसे पहले हम लोग बिंदू V1 को इस समीकरण में रखते हैं तो इस समीकरण में हम लोग Y कमाण 4 रखेंगे और X कमाण 0 रखेंगे तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं V1 जिसका समिकरन 0,4 है इसे हम लोग इस समिकरन में रखेंगे तो हम लोग Y की जग़ 4 रखेंगे और X की जग़ 0 रखेंगे तो हमें मिलेगा 4 बराबर M गुना 0 घटा AM का वर्ग इसे हम लोग हल करेंगे तब हमें am का वर्ग का मान मिलेगा घटा चार इसे हम लोग पहला समीकरन बोलेंगे अब हम लोग बिंदू v2 को समीकरन y बराबर mx घटा am का वर्ग में रखेंगे तो यहाँ पर हम लोग फिर से समीकरन को लिख देते हैं समीकरन y बराबर mx घटा am का वर्ग और बिंदू V2 का निर्देसंग जैसा कि प्रेश्ट में दे रखा है 6,0 तो हम लोग यहाँ पर Y की जग़ 0 रखेंगे और X सी जग़ 6 रखेंगे तब हमें मिलेगा 0 बराबर M गुना 6 घटा AM का वर्ग और यहाँ पर हम लोगों को समिकरन 1 से AM का वर्ग का मान घटा 4 मिला है तो हम लोग यहाँ इसे उप्योग करेंगे तो यहाँ लिखते हैं 0 बराबर 6 M घटा 4 क्योंकि समिकरन 1 के नुसार AM का वर्ग का मान घटा 4 है अब हम लोग इसे हल करते हैं तो यहाँ लिखेंगे 0 बराबर 6M, घटा फिर घटा 4 तो यह जोड 4 के बराबर होगा तो अब हम लोग इसे लिखेंगे 6M बराबर घटा 4 यहाँ से हमें M का मान मिलेगा घटा 4 बटा 6 है हम लोग उपर और ऑर नीचे दोस्ते विभाजन करेंगे तब हमें M कामान मिलेगा घटा 2 बटा 3 और जैसा कि समिकर्ण 1 के अनूसार हमने Am का अवर कामान घटा 4 इस तो यहाँपर हम लोग M कामान रखेंगे तब हमें A कामान मिलेगा तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं समिकरन एक के अनुसार जो कि समिकरन एक के अनुसार हमने ए एम का वर्ग कामान घटा चार ग्याद किया है अब हम लोग यहाँ पर एम कामान रखेंगे जो कि हमें घटा दो बटा तीन मिला है तब हमें A का मान घटा नौप प्राप्त होगा अब जैसक की प्रेश्ट में दे रखा है कि सम्मित अक्ष उर्धावर है इसलिए परवले का समिकरन X कवर्ग बराबर 4 गुना A गुना Y होगा तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं चुकि सम्मित अक्ष उर्धावर है इसलिए परवले तो यहाँ पर परवले का समिकरन होगा X कवर्ग बराबर 4 गुना A गुना Y और हम लोग जानते हैं कि परवले X कवर्ग बराबर 4 गुना A गुना Y में असपर्स रेखा का असपर्स बिंदू का निर्देसांग होता है तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं असपर्स बिंदू तो असपर्स बिंदू का निर्देसांग A और M के रूप में होता है 2AM, AM का वर्ग और हम लोगों से प्रष्ट में अस्परशीर बिंदू के भूज एवं कोटी का योग पूछा गया है तो यहाँ पर हम लोग 2am जोड am का वर्ग लिखेंगे और यहाँ पर हम लोगों ने a और m का मान प्राप्ट किया है तो उसे रखेंगे तो हमें मिलेगा दो गुना a का मान हमने घटा नौ प्राप्ट किया है गुना m, m का मान हमने घटा दो बटा तीन प्राप्ट किया है जोड a, a का मान हमने घटा नौ प्राप्ट किया है गुना M का वर्ग M का वर्ग की जगह पर हम लोग लिखेंगे घटा 2 बटा 3 का वर्ग अब हम लोग इसे हल करेंगे तो हम लोग यहाँ पर 3 से 9 का विभाजन करेंगे तो यहाँ हमें 3 मिलेगा तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं 2 गुना 3 गुना 2 मतलब यह बारा की बराबर आएगा और घटा से घटा को गुना करेंगे तो वह जोड़ हो जाएगा मतलब यह हम लोग 12 लिखेंगे जोड घटा नौ गुना गटा 2 कवर कमान 4 होगा, बटा 3 कवर कमान 9 होगा, तब हमें यहाँ प्राप्त होगा, 12 जोड घटा 4, मतलब यहाँ पे घटा चार आएगा, मतलब 12 घटा 4 कमान 8 होगा, यह हमारा उत्तर होगा, धन्यवाद,